उत्रकंड में कोरोना संकर्मण के मरीजों का आंकड़ा थमनी का नाम नहीं ले रहा है, जहां एक बर फिर रिशी के स्थित एम्स में एक नर्सिंग ओफिसर की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई है, जिसे स्वास्ते विभाग में हड़कंप मच गया, बताए जा रहा है क नर्सिंग ओफिसर यूरोलोजी विभाग से है, वहीं इसके अलावा दून मेडिकल कॉलेज में भरते एक महिला भी संकर्मित मिली है, महिला को डिलिवरी के लिए इस्पताल में भरती करा गया था, जहां खासी जुकाम के करण महिला का सेंपल जांच के लिए भेजा था, प्रोफेसर मिश्रा ने बताया कि संस्थान ने एहतियात के तौर पर यूरोलोजी आईपीडी में कारेरत सभी स्टाफ मेंबर्स की कोविड-19 स्क्रीनिंग और टेस्टिंग करने शुरू कर दी है, सभी करमचारियों का सेंपल लिया जा रहा है, साती यूरोलोजी आईपी में काम कर रहा था, और 24 तारिक को सबसे पहले इसको सिंटम्स डिवलप हुए, जो की माइड थे, माइड कॉफ और सोर थ्रोट, 24 तारिक को इसने हमारी स्क्रीनिंग ओपिडी में रिपोर्ट नहीं किया, 25 तारिक को इसको थोड़ा सा सिंटम्स जब जादा हुए, तो इसन क्या कारण हो सकते हैं? टीवी के लिए रिशिकेज से कुल्दी प्रावत की रिपोर्ट